अब से ठीक ढाई घंटे के बाद दोपहर तीन बजे लोकसभा चुनाव का ऐलान हो जाएगा, तारीखें सामने आ जाएँगी। माना जा रहा है 10 अप्रैल से 21 मई तक मतदान की प्रक्रिया खत्म करा ली जाएगी और 27 मई तक चुनाव के नतीजे भी घोषित किए जा सकते हैं। इसी लोकसभा चुनाव के साथ चार राज्यों की विधानसभा चुनाव भी होने वाली है, जिसमें ओडिशा, आंध्र प्रदेश, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश में विधानसभा के चुनाव होने हैं। संभावना नजर आ रही है कि जम्मू कश्मीर के विधानसभा चुनाव भी साथ कराए जा सकते हैं। इसे लेकर अनौपचारिक मुलाकातें और बैठकें हो चुकी हैं, लेकिन औपचारिक तौर पर कोई जानकारी निकलकर सामने नहीं आई है। वैसे सूत्र बता रहे हैं कि लोकसभा चुनाव इस बार भी छह से सात चरणों में कराए जा सकते हैं। आज लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान होगा। पिछले लोकसभा चुनाव की तुलना में इस बार सात करोड़ ज्यादा मतदाता रहने वाले हैं। पांच साल में पुरुषों के मुकाबले महिला मतदाता एक करोड़ ज्यादा बढ़ी हुई हैं। 2019 और 2024 की अगर हम बात करें तो 2019 में 89.6 करोड़ वोटर्स थे। 2024 में आपको बताते चलें कि उनकी तादाद बढ़ गई थी, लेकिन इस बार की स्थिति क्या होगी ये बड़ा सवाल बना हुआ है। फिलहाल हम आपको कुछ आंकड़े दिखा देते हैं। देश का मिजाज, इसने क्या जानकारी रखी थी देश के सामने, सबसे पहले अपने वो आंकड़े इस वक्त हम आपके सामने रखना चाहेंगे। देखिए मौजूदा वक्त में यहां पर आपको दिखा रहे हैं 2019 का डेटा है कि 2019 में किसको कितने वोट मिले थे। यहां पर एनडीए के खाते में 45 फीसदी वोट शेयर गया था, यूपीए के पास 27 फीसदी गया था, अन्य जो क्षेत्रीय दल हैं 28 फीसदी वोट शेयर उन लोगों को हासिल हुए थे। 2019 का वोट शेयर इस वक्त हम आपके सामने रख रहे हैं और इसको सीटों में कन्वर्ट करके आपको दिखाएं। आपको हमने जानकारी दी है, भारतीय जनता पार्टी ने अकेले बीजेपी को 303 सीटें मिली थी साल 2019 के इलेक्शन में, जबकि तीन सौ तिरपन सीटों पर एनडीए को जीत हासिल हुई थी। यहां पर आपको दिखा रहे हैं, देखिए एनडीए को तीन सौ बावन सीटें, जबकि बीजेपी की इसमें अकेले 303 सीटें थी। यूपीए को इक्यानवे सीटें, जिसमें कांग्रेस पार्टी के पास बावन बावन सीटें थी, जबकि अन्य के खाते में निन्यानवे सीटें थी, जिसमें सबसे ज्यादा एक तरह से आप कह सकते हैं कि क्षेत्रीय दलों में कमाल का प्रदर्शन किया गया था। बयालीस में से 22 सीटें जीतकर ममता बनर्जी की ओर से और जगनमोहन रेड्डी की ओर से आंध्र प्रदेश की 25 में से 22 सीटें अपने नाम की गई थी। वहीं बीआरएस की बात करें तो उसको 17 में से 9 सीटों पर तेलंगाना में जीत मिली थी। तो इसके जरिए आप समझ सकते हैं 2019 का आंकड़ा क्या रहा था। लेकिन इस बार बहुत बड़े उलटफेर की बात कही जा रही है भारतीय जनता पार्टी की ओर से। कल गृह मंत्री Amit Shah India Today conclave Aaj Tak के मंच पर थे, उनकी ओर से कहा गया कि मोदी जी ने कह दिया है 370 तो 370, 400 पार एनडीए तो 400 पार एनडीए, लेकिन क्या वो इतना आसान रहने वाला है? शशि शेखर जी स्टूडियो में हमारे साथ जुड़े हुए हैं, विनोद अग्निहोत्री जी भी हमारे साथ स्टूडियो में जुड़े हुए हैं। आज चुनाव हो तो उसका क्या आंकड़ा होता है, हमारा सर्वे क्या बताता है? एनडीए को चौवालीस दशमलव चार फीसदी वोट शेयर मिलेंगे, अन्य के खाते में सत्रह दशमलव तीन फीसदी और यहां पर इंडिया गठबंधन को अड़तीस दशमलव तीन फीसदी, यानी कि एनडीए के मुकाबले इंडिया गठबंधन कमजोर दिखाई देता है। इसको अगर हम सीटों में तब्दील करें, जिस पर सभी की निगाहें हैं, जब हमने देश का मिजाज में ये सर्वे किया था तो जो आंकड़े निकलकर सामने आए थे वो आंकड़े यहाँ पर एनडीए को बड़ी राहत देते हुए एनडीए को 335 सीटें, अन्य के पास 42 सीटें, इंडिया गठबंधन को एक सौ छियासठ सीटें जाती हुई दिखाई दे रही हैं। एनडीए को 2019 की तुलना में यहाँ पर नुकसान हो रहा है, लेकिन नुकसान इतना बड़ा नहीं है कि इंडिया गठबंधन एनडीए पर भारी पड़ जाए और वो अपनी सरकार बना ले जाए। यानी कि ये आंकड़ा बताता है कि तीसरी बार भी नरेंद्र मोदी हैट्रिक लगाने वाले हैं। जल्दी से चर्चा कर लेते हैं। जयंत घोषाल भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनके पास भी हम चलेंगे, लेकिन सबसे पहले शशि जी आपके पास आते हुए, इसके पहले की चर्चा में आपने कहा कि बीजेपी नरेंद्र मोदी 2029 के लिए तैयारी कर रहे हैं। आपको ऐसा क्यों लग रहा है कि वो 2024 के चुनाव को हल्के में ले रहे हैं?
नहीं नहीं, हल्के में नहीं ले रहे वो तो वो तो नगर नगर निगम का चुनाव भी हल्के में नहीं लेते।
हाँ।
वो हर चुनाव ऐसे लड़ते हैं जैसे आखिरी चुनाव उनका हो। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि 2024 में जिस तरीके से वो कोशिशें कर रहे हैं 2019 और 2024 का पैटर्न देखिए तो डिफरेंस बिल्कुल साफ है। आज 11 स्टेट्स ऐसे हैं जहाँ पर वो 11 टोटल स्टेट्स जिसमें कि जो केंद्र शासित प्रदेश है वो भी शामिल है, जिनमें कि वो 100 परसेंट सीटें उनके पास है।
हम्म।
तो वो आज जो कोशिश कर रहे हैं वो कोशिश कर रहे हैं दक्षिण में अपना रास्ता हमवार करने की।
बिल्कुल।
और उसकी वजह क्या है? बिहार से एक देश ऐसा शुरू होता है भारत जिसमें 220 सीटें हैं, जो दो से 220 सीटें बीजेपी के बहुत फेवर में नहीं है, उसके लिए उन्हें समझौते करने पड़ते हैं।
हम्म।
आज देखिए जो बिहार में अचानक हुआ वो उसी की वजह से हुआ। तो आप एक आश्चर्य देखिए कि बीजेडी से उन्होंने समझौता किया। कभी भी नंबर एक और नंबर दो पार्टियाँ समझौता नहीं करती है।
हम्म।
आम आदमी पार्टी ने, कांग्रेस ने दिल्ली में समझौता किया क्योंकि एक पार्टी एक नंबर पे थी, दूसरी तीसरे नंबर पे थी। पंजाब में उन्होंने समझौता नहीं किया। कांग्रेस ने वामपंथियों के साथ केरल में समझौता नहीं किया क्योंकि वो नंबर एक नंबर दो थे। इसी बात को मैं विस्तार देता हूं। डीएमके का नेतृत्व स्टालिन इस समय सत्तर साल के करीब के एक नेता है। आगे पांच साल बाद क्या स्थिति बनती है उसमें उसको लेके आज भी कयास लगाए जा सकते हैं। भगवान उन्हें लंबी सेहत और लंबी शक्ति प्रदान करे, लेकिन तमिलनाडु में बीजेपी 10 परसेंट शेयर क्रॉस करके अब एक बड़ी पार्टी के तौर पे उभर रही है। सेम केरल में होने जा रहा है।
हम्म।
तो ये आगे का रास्ता हमवार कर रहे हैं कि अगर इस हाइट को उत्तर और पश्चिम में आगे चल के मेंटेन न किया जा सके तो कम से कम दक्षिण में एक रास्ता बनाए ताकि एक सार्वदेशिक पार्टी बन सके। दूसरी बात, अब मैं कभी कभी ये सोचता हूं इतिहास आकांक्षाएं नेताओं की कैसी होती होंगी।
हम्म।
पुतिन के बारे में सोचता हूं, एर्दोगन के बारे में सोचता हूँ, जहाँ पर कि संविधान ये इजाजत देता है कि आप अनंत समय तक चुनाव लड़ सकते हैं, जीत सकते हैं, सत्ता अर्जित कर सकते हैं। तो जवाहरलाल नेहरू का एक रिकॉर्ड है अठारह साल के करीब का। मुझे ऐसा लगता है कि मोदी जी के प्रशंसक ये चाहेंगे कि वो इस रिकॉर्ड को तोड़े और चौथा चुनाव जीते और उसकी तैयारी उनकी पार्टी इसके लिए कर सकती है। चित्रा।
इसीलिए आपने कहा कि 2029 की तैयारी है, 24 में तो जो दमखम उन्होंने लगा कर रखा हुआ है, मतलब फिलहाल वो इंडिया गठबंधन से कहीं ज्यादा आगे चल रहे हैं।